नमस्कार, मैं Anju Sharma आपके सामने उपस्थित हूँ गिल्लू नामक पाठ लेकर। आज के हमारे पाठ का नाम है गिल्लू और इसकी लेखिका हैं mahadevi verma जी। mahadevi verma जी को प्रकृति से बहुत प्रेम था, जीव जंतुओं से बहुत प्रेम था, वो हमेशा प्रकृति के नज़दीक रहती थी। आज की ये जो कहानी है गिल्लू, ये भी एक छोटे से जीव गिलहरी की कहानी है जिसका नाम था गिल्लू। लेखिका को उससे बहुत प्रेम था, बहुत उससे वो स्नेह रखती थी और एक बार जब अपने घर के बाहर mahadevi verma खड़ी हुई तो वो देख रही थी सोन जूही की कली को। सोन जूही एक लता है, लता यानी बेल, जिसके ऊपर पीले फूल खिलते हैं। उन पीले फूलों को देखकर लेखिका का ध्यान आकर्षित हुआ। वो फूल बहुत ही मनमोहक, बहुत सुंदर और दिल को मोहक लगने वाले थे। लेखिका उन्हें देखकर बहुत प्रभावित हुई। आज जब वो उस फूल को देख रही थी, उन्हें अचानक से गिल्लू की याद हो आई। गिल्लू, क्योंकि कुछ समय पहले उसकी मृत्यु हुई थी और उसे इसी सोनजूही की बेल के नीचे उसे दफनाया गया था, वहाँ पर उसकी समाधि बनाई गई थी। उसे ये स्थान बहुत प्रिय था। पहले जब mahadevi verma वहाँ पर खड़ी होती थी तो एक फूल को देखती थी, सोनजूही की कली को देखती थी, उनकी नज़रें उस कली को ढूंढती, लेकिन आज उन्हें याद आ रहा था गिल्लू का उनको अचानक से चौंका देना। जब वो यहाँ पर बैठा करता यहाँ के हरे हरे पत्तों में उस बेल के, तो अचानक से आकर कभी लेखिका के कंधे पर बैठ जाता और कभी वो अचानक से पत्तों से बाहर आकर एकदम से लेखिका को चौंका देता था। लेखिका को गिल्लू की बहुत याद आ रही थी। लेखिका का मन व्यथित था। गिल्लू से मिलना लेखिका का एक बहुत ही रोमांचकारी वर्णन है। किस तरह से गिल्लू लेखिका से मिला। एक बार लेखिका जब अपने कमरे में थी तो उन्हें बाहर बरामदे में बहुत से कौओं का शोर सुनाई दिया। बहुत से कौए एक गमले के आसपास इकट्ठे हुए थे और कां कां करके दिमाग खा रहे थे। अब ये जो काक भुशुंडी है, ये एक अजीब पक्षी है। काक भुशुंडी कौए को ही कहा गया। एक बार राम भक्त थे एक, उन्हें लोमस ऋषि ने कौआ बनने का श्राप दे दिया था। ये जो कौआ जीव है, ये एक विचित्र पक्षी है।
सब जगह इसका आदर भी किया जाता है, एक समान रूप से समादरित है, अनादरित भी है। सम्मान भी इसका किया जाता है और अपमान भी इसका कई जगह किया जाता है। श्राद्ध में, पितृपक्ष में क्या करते हैं कि कहते हैं कि कौवा ही एकमात्र ऐसा जीव है, ऐसा पक्षी है जो हमारे पूर्वजों के रूप में आता है, उसे उस समय पूजा जाता है। पूर्वजों के रूप में कोई और पक्षी क्यों नहीं आता? ना तो पूर्वज मयूर के रूप में आ सकते, ना गरुड़ के रूप में, ना ही किसी हंस के रूप में आ सकते हैं। यहाँ तक कि हमारे प्रियजनों के आने की सूचना भी कौवा ही देता है। कौवा छत पर बैठकर कर्कश ध्वनि में जब कां कां करता है तो दिमाग भी बहुत खाता है, उस वजह से इसका अपमान भी किया जाता है। तो इस प्रकार कई जगह पर ये अनादरित है, इसका अनादर किया जाता है और कई जगह पर ये समादरित है, यानी विशेष रूप से इसको आदर दिया जाता है। अब आप कहेंगे कि कहानी चली थी गिल्लू की, गिलहरी की, और कहाँ ये आ गया बीच में काक पुराण। काक पुराण मतलब कौवों का पुराण। तो गिल्लू और काक पुराण का आपस में क्या संबंध है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे हमारी अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।